नमस्कार साथियों, आप देख रहे हैं YouTube channel education portal Krishna. इस वीडियो के माध्यम से श्वसन चैप्टर से रिलेटेड कुल 50 वस्तुनिष्ठ प्रश्नों का संग्रह किया गया है, लेकिन खास करके इस वीडियो में हम लोग कुल 25 प्रश्नों का ही संग्रह करेंगे और जो 25 प्रश्न बच जाता है उसको अगले वीडियो में हम लोग पूरा करने का प्रयास करेंगे। इस चैप्टर के पहले चैप्टर नंबर एक जैव प्रक्रम और पोषण का संक्षिप्त अध्ययन और उससे रिलेटेड जो कुल महत्वपूर्ण 50 प्रश्न का संग्रह किया गया था, पार्ट वन वीडियो और पार्ट टू वीडियो के माध्यम से अध्ययन हो चुका है। यदि आप उस वीडियो को यानी कि तीनों वीडियो को नहीं देखें तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक भी अवेलेबल करा दिया गया है। लेकिन इसके पहले एक छोटी सी आरजू आपसे है, यदि चैनल पर आप पहली बार हैं तो चैनल सब्सक्राइब, वीडियो लाइक और शेयर ज़रूर करेंगे। तो चलिए पहला प्रश्न से प्रारंभ किया जाए। पहला प्रश्न इसका है, भोज्य पदार्थों से ऊर्जा का उत्पादन भोजन अणुओं के द्वारा होता है। ऑप्शन है ऑक्सीकरण, अवकरण, ऑक्सीकरण, अवकरण, इनमें से कोई नहीं। यह भोज्य पदार्थ का इमेज दिया हुआ है। भोज्य पदार्थों से ऊर्जा का उत्पादन भोजन अणुओं के द्वारा होता है, तो इसका राइट ऑप्शन ए है, यानी कि ऑक्सीकरण के द्वारा होता है। क्वेश्चन नंबर दो, भोजन अणुओं का ऑक्सीकरण दो स्थिति में होता है। स्पष्ट है, कहा जा रहा है। मुख्य रूप से इस वीडियो का ध्येय है कि जो मैट्रिक स्तर के विद्यार्थी हैं या तो कोई अन्य प्रतियोगिता परीक्षा की तैयारी कर रहे हैं, तो उन अभ्यर्थियों को, उन विद्यार्थियों को इस वीडियो के माध्यम से सिर्फ प्रश्न को याद कराना है। यानी किसी भी प्रकार का यदि वस्तुनिष्ठ प्रश्न आता है तो आसानी से इन 50 प्रश्नों की सहायता से जवाब दे सकते हैं। तो दूसरा प्रश्न था कि भोजन अणुओं का ऑक्सीकरण दो स्थिति में होता है। ऑप्शन है ऑक्सीजन की उपस्थिति में यानी कि O2 की उपस्थिति में, बी ऑप्शन है ऑक्सीजन की अनुपस्थिति में, दोनों में, इनमें से कोई नहीं। तो यह ऑक्सीजन की भी उपस्थिति में होती है ऑक्सीकरण, उसके बाद ऑक्सीजन की अनुपस्थिति में भी होती है, तो इसका राइट ऑप्शन सी है। उसके बाद अगला प्रश्न, प्रश्न संख्या तीन, ऊर्जा के उत्पादन के लिए कोशिकाओं में सरल भोज्य पदार्थ है। यह कोशिका का इमेज दिया हुआ है। ऑप्शन दिया हुआ है ग्लूकोज, वसा, अमीनो अम्ल, उपर्युक्त सभी। तो कोशिका में सरल भोज्य पदार्थ है यानी कि ऊर्जा के, एनर्जी के प्रोडक्ट करने के लिए ग्लूकोज भी है, वसा भी है, अमीनो अम्ल है, अर्थात इसका राइट ऑप्शन डी होगा। अगला प्रश्न, जैव कोशिकाओं में रासायनिक ऊर्जा का सार्वजनिक वाहक है, यानी कि जैव कोशिका का यह इमेज है। इसमें जैव कोशिकाओं में रासायनिक ऊर्जा जो केमिकल एनर्जी है उसका सार्वजनिक वाहक क्या है? तो यह ऑप्शन है एटीपी, डीएपी, डीडीटी, डीएनए। तो इसका राइट ऑप्शन ए है, यानी कि एटीपी की सहायता से आगे पहुंचाया जाता है जैव कोशिकाओं में रासायनिक ऊर्जा। इसके बाद क्वेश्चन संख्या, प्रश्न संख्या पाँच, जैव ऊर्जा के उत्पादन के लिए कोशिका उपयोग करता है, यानी ऊर्जा के उत्पादन के लिए कोशिका यानी कि सेल क्या उपयोग करता है? ऑप्शन है ग्लूकोज, सेलुलोज, दोनों, इनमें से कोई नहीं। तो पांचवा प्रश्न इसका राइट आंसर है ग्लूकोज, यानी कि C six H twelve O six glucose का सूत्र है और इसकी ही सहायता से जैव ऊर्जा का उत्पादन के लिए कोशिका उपयोग करता है, यानी जैव ऊर्जा के उत्पादन के लिए कोशिका के द्वारा उपयोग किया जाता है। इसके बाद छठा नंबर प्रश्न, कोशिकीय ईंधन है, यानी कोशिकीय ईंधन क्या कहलाता है? ऑप्शन है ग्लूकोज, सुक्रोज, फोटोज, सभी। तो कोशिकीय ईंधन ग्लूकोज कहा जाता है, यानी इसका राइट ऑप्शन ए है। उसके बाद सातवां नंबर प्रश्न, श्वसन क्रिया समीकरण का अंतिम उत्पाद है। ऑप्शन है C O two, H two O, energy और डी नंबर है ऑल। तो यदि हम श्वसन क्रिया का समीकरण को समझ लें, उसके बाद जो लास्ट प्रोडक्ट है क्या होता है उस समीकरण में, तो वही इसका राइट ऑप्शन हो जाएगा। तो चलिए सबसे पहले हम लोग श्वसन क्रिया के समीकरण को समझने का प्रयास करें। तो C six H twelve O six glucose का सूत्र है, इसके साथ ऑक्सीजन प्रतिक्रिया करती है एंजाइम की सहायता से, एंजाइम, तो यह बनता है सी ओ टू यानी कार्बन डाइऑक्साइड, उसके बाद जल बनता है और अंततः एनर्जी भी प्राप्त होती है। तो श्वसन क्रिया समीकरण का अंतिम उत्पाद यह हो गया C O two, H two O और एनर्जी, तो इसका राइट ऑप्शन डी हो जाएगा। आठवां नंबर प्रश्न, ग्लूकोज अणुओं का ऑक्सीकरण कोशिकाओं में होता है, अतः किसे यहाँ पे लिखा हुआ मिस हुआ है टाइप में, इसे इसे समझेंगे, इसे कहा जाता है। ऑप्शन है कोशिकीय श्वसन, ऑक्सीकरण, अवकरण, सभी। तो इसका राइट आंसर कोशिकीय श्वसन होगा, ऑप्शन ए सही है। इसके बाद अगला प्रश्न, नौ नंबर, कोशिकीय श्वसन के प्रकार हैं, यानी कि श्वसन के कितने प्रकार हैं यह पूछा जा रहा है। ऑप्शन है एक, दो, तीन, चार। तो श्वसन के दो प्रकार हैं, पहला होता है वायवीय श्वसन और दूसरा अवायवीय श्वसन, अवायवीय श्वसन। अगला प्रश्न, अवायवीय श्वसन होता है, यानी अवायवीय श्वसन होता है। ऑप्शन दिया हुआ है ऑक्सीजन की अनुपस्थिति में, ऑक्सीजन की उपस्थिति में, दोनों में, इनमें से कोई नहीं। तो यह पूछा गया है अवायवीय श्वसन, तो यह ऑक्सीजन की अनुपस्थिति में होता है, यानी कि ऑप्शन नंबर ए सही है, यानी इसमें ऑक्सीजन की जरूरत अवायवीय श्वसन में नहीं होती है। अगला प्रश्न ग्यारह नंबर, ग्लूकोज का आंशिक विखंडन होता है, यानी ग्लूकोज का आंशिक विखंडन किसमें होता है यह पूछा जा रहा है। ऑप्शन है वायवीय श्वसन, अवायवीय श्वसन, दोनों, इनमें से कोई नहीं। तो ग्लूकोज का यानी कि जो कोशिकीय ईंधन है ग्लूकोज, उसका आंशिक विखंडन अवायवीय श्वसन में होता है। ऑप्शन नंबर बी सही है। इसके बाद बारह नंबर प्रश्न है, कोशिका द्रव्य में संपन्न श्वसन है, यानी कोशिका द्रव्य में कौन सा श्वसन है, वायवीय या अवायवीय या दोनों। तो वह कोशिका द्रव्य में जब संपन्न होता है तो किस श्वसन के नाम से जाना जाता है। ऑप्शन है वायवीय श्वसन, अवायवीय श्वसन, दोनों, इनमें से कोई नहीं। तो कोशिका द्रव्य में संपन्न श्वसन अवायवीय श्वसन कहलाता है। ऑप्शन नंबर बी सही है। इसके बाद अगला प्रश्न, वायवीय श्वसन होता है, यह भी उसी प्रकार से प्रश्न है जो कि पिछला प्रश्न हम लोग देखे थे। ऑप्शन है ऑक्सीजन की उपस्थिति में, ऑक्सीजन की अनुपस्थिति में, दोनों में, इनमें से कोई नहीं। तो वायवीय श्वसन है, ध्यान रखिएगा, तो वायवीय श्वसन हमेशा ऑक्सीजन की उपस्थिति में संपन्न होती है, तो ऑप्शन नंबर ए सही है। इसके बाद चौदह नंबर प्रश्न, ग्लूकोज का पूर्ण विखंडन होता है, यानी ग्लूकोज का पूर्ण विखंडन अर्थात पूर्ण ऑक्सीकरण होता है। ऑप्शन है वायवीय श्वसन, अवायवीय श्वसन, दोनों, इनमें से कोई नहीं। तो ग्लूकोज का पूर्ण विखंडन वायवीय श्वसन में होता है, ऑप्शन नंबर ए सही है। इसके बाद पंद्रह नंबर प्रश्न, वायवीय श्वसन का प्रथम चरण, ध्यान रखिएगा, वायवीय श्वसन का प्रथम चरण कोशिका द्रव में तथा दूसरा चरण कहाँ पूरा होता है, यह पूछा गया है और यह माइटोकॉन्ड्रिया का फिगर दिया गया है। तो अब स्पष्ट आप हो गए होंगे कि दूसरा चरण इसका माइटोकॉन्ड्रिया में ही पूरा होता है। तो इसका राइट ऑप्शन ए है। सोलह नंबर प्रश्न, किस श्वसन में अधिक ऊर्जा मुक्त होती है, यानी कि किस श्वसन क्रिया में अधिक ऊर्जा मुक्त होती है? ऑप्शन है वायवीय, अवायवीय, दोनों, इनमें से कोई नहीं। तो वायवीय श्वसन में अधिक ऊर्जा निकलती है, अधिक ऊर्जा प्राप्त होती है, तो इसका ऑप्शन नंबर ए वायवीय श्वसन हो गया। सत्रह नंबर प्रश्न है, पौधों में श्वसन क्रिया यानी पौधों में श्वसन प्रक्रिया होती है। ऑप्शन है विसरण, संघनन, किण्वन या इनमें से कोई नहीं। तो पौधों में यानी कि पादपों में विसरण क्रिया द्वारा श्वसन की प्रक्रिया संपन्न होती है। तो इसका राइट ऑप्शन ए है, ऑप्शन नंबर ए। अठारह नंबर प्रश्न, पौधों में विसरण के लिए आवश्यक अंग है। तो चित्र से भी यहाँ बताया गया है, स्पष्ट हो गए होंगे कि पौधों में विसरण के लिए आवश्यक अंग पत्तियां होती है। तो इसका राइट ऑप्शन ए होगा। इसके बाद उन्नीस नंबर प्रश्न, जड़ों से निकले मूल रोम आवश्यक हैं। मूल रोम कहने का अर्थ हो गया कि रूट हेयर, यानी कि यह जो रोम देख रहे हैं मूल जड़ का हेयर, यानी जड़ का बाल भी कह सकते हैं। तो जड़ों के, यानी जड़ों से यानी जो निकलता है मूल रोम रूट हेयर, वह किस लिए आवश्यक है? ऑप्शन है ऑक्सीजन ग्रहण करने के लिए, उसके बाद दूसरा ऑप्शन है नाइट्रोजन ग्रहण करने के लिए, हाइड्रोजन ग्रहण करने के लिए, इनमें सभी। तो जड़ों से जो मूल रोम निकलते हैं वह ऑक्सीजन को ग्रहण करने के लिए आवश्यक होता है। तो ऑप्शन नंबर ए सही है। इसके बाद बीस नंबर प्रश्न, एपिडर्मल कोशिकाओं से विकसित होता है, यानी कि एपिडर्मल कोशिकाओं से क्या विकसित होता है यह पूछा जा रहा है। ऑप्शन है जड़, मूल रोम, तना, पत्तियां। तो एपिडर्मल कोशिका से मूल रोम विकसित होता है, ऑप्शन नंबर बी सही है। इसके बाद इक्कीस नंबर प्रश्न, जलीय पौधों में विसरण क्रिया द्वारा, यानी कि जलीय पौधों में विसरण क्रिया के द्वारा ऑक्सीजन ग्रहण किया जाता है, तो यह किस माध्यम से किया जाता है? हवा से, जल से, दोनों से, इनमें से कोई नहीं। तो जलीय पौधे का यह चित्र है, यह तो जल में ही हमेशा रहता है, तो यह ऑक्सीजन जल से ग्रहण करता है। इसके बाद बाईस नंबर प्रश्न है, जलीय पौधे द्वारा मुक्त गैस है, यानी कि जलीय पौधे द्वारा जब प्रकाश संश्लेषण की क्रिया होती है तो कौन सी गैस निकलती है, कौन सी गैस मुक्त होती है, वह पूछा जा रहा है। तो ऑक्सीजन ऑप्शन है, कार्बन डाइऑक्साइड, नाइट्रोजन और सभी। तो हम लोग इस बात से अवगत हैं कि कोई भी पौधा हो, चाहे जलीय पौधा हो या तो स्थलीय पौधा हो, उसमें जब प्रकाश संश्लेषण की क्रिया होगी तो वह सी ओ टू ही निकालता है, यानी कि इसका ऑप्शन बी सही है। प्रश्न संख्या तेईस, दिन में पौधे से निकली गैसें हैं। तो स्पष्ट रूप से यहाँ कहा गया है कि दिन में, रात्रि में नहीं। तो दिन में प्रकाश संश्लेषण की क्रिया होती है और जब प्रकाश संश्लेषण की क्रिया होती है, सूर्य रहता है इस वजह से, जो आवश्यक घटक है उसकी सहायता से, तो जब प्रकाश संश्लेषण की क्रिया होती है तो कौन सी गैस निकलती है? Oxygen, carbon dioxide, nitrogen, helium. तो स्पष्ट है, जब प्रकाश संश्लेषण की क्रिया हुई तो ऑक्सीजन गैस निकलती है, यानी कि O two गैस प्रकाश संश्लेषण की क्रिया के पश्चात निकलती है। इसके बाद अगला प्रश्न है चौबीस नंबर, रात्रि में। अब देखिए यहाँ पे रात्रि आ चुका है, रात्रि में पौधे से निकली गैसें हैं। तो रात्रि में सूर्य नहीं होती है, सूर्य की रोशनी नहीं होती है, तो प्रकाश संश्लेषण की क्रिया पौधों के द्वारा नहीं की जाती है। तो रात्रि के समय में कौन सी गैसें निकलती है पौधों से? ऑप्शन है ऑक्सीजन, कार्बन डाइऑक्साइड, नाइट्रोजन और सल्फर। तो रात्रि के समय में जब प्रकाश संश्लेषण की क्रिया नहीं होती है तो यह सी ओ टू गैस ही निकालती है पौधे, यानी कि ऑप्शन नंबर बी सही है। इसके बाद अगला प्रश्न है पच्चीस नंबर, जो कि अब हम लोग अंतिम पड़ाव में आ चुके हैं। इसके बाद जो शेष पच्चीस वीवीआई प्रश्न है उसको अगले वीडियो में हम लोग अध्ययन करेंगे। तो अंतिम प्रश्न, पौधे में श्वसन होता है जड़ से, तना से, पत्तियों से, सभी से। तो पौधों में जड़ से भी श्वसन की प्रक्रिया पूरी होती है, तना से भी होती है और पत्तियों से। इसका राइट ऑप्शन डी है। तो इस प्रकार से इस वीडियो के माध्यम से कुल 25 प्रश्नों का अध्ययन किया गया। जो शेष प्रश्न बचे हुए हैं हम लोग अगले वीडियो में करेंगे। बस आज के वीडियो में इतनी ही चर्चा करनी थी। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।